नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं 2Danimation और 2Danimation में आपको बता रहे थे Animate CC के बारे में। तो मैंने दोस्तों पीछे के वीडियो में आपको सभी तरह के कार्टून को लेके मैं इसको क्रिएट करके दिखाया हूँ और इसको कुछ आई का एनिमेशन और टॉकिंग के टाइम जो हम BodyMovement होता है उस टाइप के एनिमेशन आपको दिखाया हूँ। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आज के इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा Bone Tool का यूज कैसे करते हैं और इसको Rigging कैसे करते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमने पहले ही आपको ये जो है पर्टिकुलर ढंग से जो लेयर वाइज हमने इस कार्टून को बना के रखा हूँ। अगर आपने पीछे का वीडियो नहीं देखे तो प्लीज़ जाके देख लीजिए, इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या ऊपर आई बटन आ रहा है वहाँ से भी आप जाके देख सकते हैं। हम इस पे Bone Tool को अप्लाई करते हैं। तो दोस्तों Bone Tool आप देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पे एक Bone Tool है। अगर दोस्तों यहाँ पे ये Bone Tool शो नहीं हो रहा तो इस यहाँ पे देखिए तीन बटन यहाँ पे दिया हुआ है, तीन डॉट है, इस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ से जो है Bone Tool आ जाएगा। अभी देखिए यहाँ पे ऑलरेडी आ रखा है इसलिए यहाँ पे शो नहीं हो रहा। अगर यहाँ पे शो नहीं होता तो इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं जहाँ पे भी आपको लाना है, जैसे पेंसिल टूल, कैमरा टूल, ये सब यहाँ से इंपोर्ट कर सकते हैं। तो चलिए हम लगा कर देखते हैं, इस पे Bone Tool का अप्लाई करेंगे और Rigging करेंगे। तो हम सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक लेयर को क्रिएट करते हैं। मैंने एक लेयर क्रिएट की है और यहाँ पे एक जो है ऑब्जेक्ट बनाते हैं। एक अपना इसको हम F8 press करके सिंबल में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये डमी ऑब्जेक्ट होता है जहाँ से कि हम Bone Tool अप्लाई करना शुरू करेंगे और उसके बाद एक मैं यहाँ पे रखता हूँ और ये दोनों जो है इस सेंटर में होना चाहिए। थोड़ा सा मैं इस तरफ कर लेता हूँ, यहाँ पे देखिए ये है दोनों पैर के बीच में। इतना करने के बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, इसको सभी पार्ट को हम अलग-अलग कर लेंगे जिससे हमें जो इसका पॉइंटर है वो सही से विजिबल हो। तो हम क्या करेंगे, इसको मैं यहाँ पे रखता हूँ, इसको यहाँ पे, इसको यहाँ पे, इसी टाइप से इस हाथ को भी हम आगे कर लेते हैं, इसको यहाँ पे, इसको यहाँ पे, इसी और इधर को भी हम अलग कर लेते हैं। इसका अलग करने का होता है कि इसका जो पॉइंटर हम जब ये पॉइंट बना हुआ है इस पे हम सही से Rigging कर सकें।
इतना करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ से शुरू करते हैं, बोन टूल को सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पे देखिए पॉइंटर बना हुआ है, इसको ड्रैग करके हम यहाँ पे इसमें हम मिला देते हैं। ये देखिए यहाँ पे एक पॉइंट बन गया है। इसी टाइप से इसको ड्रैग करके हम इसमें मिला देते हैं। तो ये जो है, ये जो कपड़ा है इसमें का पॉइंटर बन गया है। और एक और मैं यहाँ पे ड्रैग करके यहाँ रख देता हूँ और एक यहाँ से ड्रैग करके इसके जो बॉडी हेड है उसमें मैंने मिला दिया। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, यहाँ से जो है इस जो कमर होता है इसको हम यहाँ से इसमें हम मिलाएंगे और यहाँ से इसमें और यहाँ से हम इस शूज में। ठीक है, इसी टाइप से यहाँ से हम इसको क्लिक मिलाएंगे, यहाँ से इसमें, यहाँ से मैं शूज में। तो इस टाइप से हमारा जो है लेग का हो गया। इसको Hand को मैं यहाँ से इसमें मिलाऊंगा, यहाँ से इसमें, फिर इसमें, इसी टाइप से इधर तरफ। ये हमारा जो बोन टूल है पूरी तरीके से हमने अप्लाई कर दिए हैं। अब क्या है कि फिर से हम सभी को जो पॉइंटर है उसको वन टू वन करके हम मिलाएंगे। और इतना करने के बाद आप देख सकते हैं हमारे पास जो लेयर था वो सभी का सभी लेयर ये आर्मेचर एक लेयर बना उस आर्मेचर के अंदर चला गया है और आपके पास सिर्फ एक ही लेयर यहाँ पे शो कर रहा है। अब हम क्या करेंगे, इसको सही तरीके से हम अरेंज करते हैं। ये यहाँ पे इसको मैं यहाँ पे रखता हूँ और देखिए ये ऊपर नीचे हो गया, उसको हम अरेंज करेंगे। अभी कैसे करते हैं दिखाऊंगा आपको आगे। ये यहाँ पे, ये यहाँ पे, इसी टाइप से इस Hand को मैं यहाँ पे रखता हूँ, इसको मैं यहाँ पे, ये हमारा जो है प्रॉपर फिर से सेट हो गया है। अब क्या हुआ, इसका जो लेयर है ऊपर नीचे हो गया, तो उसके लिए हम क्या करते हैं कि यहाँ से इसको जो है कंट्रोल प्रेस करके जो डाउन की एरो की होता है वो अप डाउन, अप करेंगे तो कंट्रोल प्रेस करके अप करेंगे तो ये ऊपर होता है, डाउन करेंगे तो नीचे होता है। आप देख सकते हैं यहाँ पे कंट्रोल और डाउन अप करेंगे तो ऊपर होगा और डाउन करेंगे तो नीचे होगा। आप देख सकते हैं ये हमारा हेड जो है ऊपर हो गया है। अब इस हाथ को पूरे को हमको ऊपर करना है, कंट्रोल अप, कंट्रोल अप हो गया ऊपर, इसको भी कंट्रोल अप और इस हाथ को कंट्रोल अप, ठीक है। ये हाथ देखिए प्रॉपर हो गया। और ये हमको पीछे चाहिए, कंट्रोल बैक डाउन करेंगे, इसको भी कंट्रोल डाउन करेंगे, इसको कंट्रोल डाउन करेंगे, हो गया। ये जो लेग है इसको हमको नीचे करना है, कंट्रोल डाउन किए, कंट्रोल डाउन, कंट्रोल डाउन। अब जो है इसको हमको ऊपर करना है इस टाइप से, इसको भी हम ऊपर कर दिए। इस टाइप से हमारा जो है प्रॉपर लेयर सेटिंग हो गया है। अब क्या करना है, जो ये रेड यहाँ पे एक लेयर क्रिएट किए हैं, इस लेयर को हमको यहाँ से हटाना है। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, इस लेयर को हमको डिलीट नहीं करना है, क्योंकि इसी से हमारा पूरा का पूरा बोन टूल कनेक्टेड है। तो हम क्या करेंगे, अभी देखिए ये हमारा लेग इधर आ रहा है, तो इसको आप पॉइंटर को सेलेक्ट करके इस पॉइंटर को हमको यहाँ कर देते हैं, इस पॉइंटर को यहाँ कर देते हैं, तो हमारा फिर से जो है ये देखिए। तो अगर मान लीजिए कोई भी पॉइंटर यहाँ से आपको सही से नहीं हुआ, तो आप इसको क्लिक करके इस लेयर को सेलेक्ट करके डबल क्लिक करेंगे तो ये देखिए ये पॉइंटर को आप जहाँ पे रखिएगा वहीं से ये बोन टूल स्टार्ट होता है। अब इसको हम यहाँ से हटाते हैं, तो इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे कलर इफेक्ट में जाएंगे। कलर इफेक्ट में जाने के बाद अल्फ़ा, और यहाँ से अगर दिख रहा होगा थोड़ा बहुत तो इसको आप जीरो कर दीजिए। इसी टाइप से इसको भी हम करेंगे अल्फ़ा और जीरो यहाँ से कर दिए।
ये हमारा बोन जो है इस पे अप्लाई हो गया, आर्मेचर क्रिएट हो चुका है। अगर मैं अभी आप क्लिक करता हूँ कहीं पे भी तो आप देख सकते हैं इसका जो है आर्मेचर यहाँ पे शो होता है और इसको आप प्रॉपर ढंग से एनिमेट कर सकते हैं। यहाँ से मान लीजिए, देखिए अब क्या हो रहा है, यहाँ से एक चीज़ और इसमें देखना पड़ेगा। अगर मान लीजिए हम इसको यहाँ से करते हैं, देखिए ये क्या हो रहा है, यहाँ से पूरा हिल रहा है, लेकिन हमको ये जो है हिलना नहीं चाहिए। तो इसको हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस पर क्लिक करते हैं, इसको इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए लोकेशन है, इसको हम कर देते हैं जीरो, मतलब मूवमेंट नहीं होना चाहिए। इसमें ऑलरेडी जीरो किया हुआ है, जीरो इसको भी कर देते हैं। और ये यहाँ पे आ रहा है, देखिए इसको भी हम जीरो कर देते हैं, इसको जीरो ऑलरेडी है। अब देखिए, अब मूवमेंट करिए तो देखिए कुछ इस टाइप से आपका जो है मूवमेंट आ रहा है। अब देखिए दोस्तों क्या हो रहा है कि यहाँ पे देखिए हमने इसको एनिमेट कर रहे हैं तो ये प्रॉपर ढंग से एनिमेट नहीं हो रहा है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि आपका जो है प्रॉपर ढंग से जो है लेयर आपका सही से अरेंज हो। ठीक है, आप देखिए ये हमारा क्रिएट हो गया है। ठीक है, इस ढंग से तो आपको इसको जो है प्रॉपर ढंग से आपको लगाना पड़ेगा इस टाइप से। ठीक है, इसी टाइप से हम इसको भी देखिए यहाँ से हम इस टूल को लेते हैं और इसको देखिए एनिमेट कर सकते हैं इस टाइप से। इसको मैं अभी यहाँ रख देता हूँ, ये देखिए। और लेग को भी आप जो है प्रॉपर ढंग से एनिमेट कर सकते हैं, देखिए इस टाइप से। और इसको देखिए इस टाइप से, जिस टाइप से भी आपको बनाना है। इसको हेड को अगर चाहते हैं देखिए उस टाइप से, यहाँ से बॉडी को हिलाना चाहते हैं तो इसको मैं थोड़ा सा इसमें रहने देता हूँ, जो कि बॉडी हमारा जो है थोड़ा सा हिल सके। देखिए कुछ इस टाइप से। तो इसको बहुत ज़्यादा आप ऐसे नहीं कर सकते जिससे कि पता चले, तो थोड़ा बहुत आप इसको एनिमेट कर सकते हैं। तो मैं इसको रखता हूँ पॉइंट वन कर देता हूँ, सिर्फ वन परसेंट ये मूवमेंट हो। अब दोस्तों एक चीज़ का और ध्यान रखते हैं, जैसे यहाँ से जब पैर ये मुड़ता है इस टाइप से नहीं मुड़ता है, कभी भी पैर आपका देखिए ऐसे नहीं मुड़ता, आपको पीछे की ओर मुड़ता है। हम इसको यहाँ से रोक सकते हैं। तो कैसे रोकते हैं मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे जो ये पॉइंटर है इस पर क्लिक करते हैं। देखिए इस पॉइंटर को पहले टूल लेते हैं, बोन टूल, और इस पर क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद देखिए एक यहाँ पे जो है इसको अगर लोकेशन पे क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हैं एक ने राउंड करके एक ब्लू कलर का दिखेगा। ब्लू कलर का मतलब है ये 45 डिग्री जो है हम इसको जीरो कर देते हैं, क्योंकि इधर हमारा मुड़ना नहीं चाहिए, ये जीरो हो जाएगा। और ये जो है ये पूरा हमारा मुड़ना चाहिए, तो हम इसको कर देते हैं 160, 160 ये मुड़ेगा। अभी देखिए आपको दिखाता हूँ, ये जो है अब इस तरफ की ओर देखिए बिल्कुल नहीं मुड़ रहा, इस तरफ हमारा ऐसे मुड़ेगा, लेकिन आगे की ओर देखिए बिल्कुल नहीं मुड़ रहा है। तो इस टाइप से हमने इसको रोक दिया। इस तरह की मुड़ना देखिए आपको यहाँ दिख रहा होगा एक एंगल करके राउंड करके आधा दूर से, तो इस और ये इसमें देखिए पूरे मुड़ रहा है। तो इसको हमको पूरा नहीं मोड़ के इसको भी हमको आधा करना है, जो कि इस तरफ मुड़े ना। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से बोन टूल लेते हैं। बोन टूल लेने के बाद इस पर क्लिक करते हैं, इस पर क्लिक करते हैं और लोकेशन पे जाते हैं। इसको करते हैं 45 है तो जीरो, और इसको करते हैं 160। सेम तरीके के देखिए दोनों में ये शो हो गया है। अब जो है आप देख सकते हैं इसको आप इस तरफ नहीं मोड़ सकते, सिर्फ इधर की ओर ही मुड़ेगा। तो इस टाइप से जो है बोन टूल को आप लगा सकते हैं। आप इसको भी यहाँ से, क्योंकि बहुत पीछे नहीं मुड़ना चाहिए, तो यहाँ पे बोन टूल लेते हैं, इसको सेलेक्ट करते हैं और यहाँ से लोकेशन पे करते हैं और इसको हम इतना ही रखते हैं ऊपर की ओर। अब देखिए चलिए हम 30 कर देते हैं, इसको भी 30 कर देते हैं। तो मतलब 30-30 बार जो है ये इतना मुड़ेगा और ये पीछे थोड़ा सा और मुड़ना चाहिए। अच्छा ये जीरो हो गया तो 30 करते हैं, माइनस तीस। तो अब देखिए ये इतना मुड़ेगा और ये इतना मुड़ेगा, इससे ज़्यादा आप इसको नहीं मोड़ सकते हैं।
तो इस टाइप से आप जो है बोन टूल का यूज करके आप इसको Rigging कर सकते हैं और इसको जो है आप एनिमेशन के तौर पे आप इसको यूज कर सकते हैं। तो यहाँ से आप एनिमेशन के तौर पे इसको यूज कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों कोई भी कैरेक्टर पे हम जो है बोन टूल का अप्लाई कैसे करते हैं, उसको Rigging कैसे करते हैं। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर दोस्तों मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेकर आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए थैंक यू।